दिली के जनकपुरी इलाके में एक पेंड जो है पांच कारों के पैव उपर गिर पड़ा जिसकी विश्य से पांच गारे जो है छतिग्रेस हो गई ये नजारा है दिली के डी बुलोग के जनकपुरी का जहाँ पर भायरी नीम का पेंड गिर गया सबी कार चर्तिगरस हो गई अपनी कार को देखने आये कार पिलित मालिकों ने बताये कि देर राज सड़क किनारे नीम के पेड़ के नीचे गाड़ियां को लगा रखा गया था जानकारी मिली एक टेंपू ने पेड़ को टकर मारी और पेड़ उख़ड कर कार पर जा गिरा इ रही ना कहें टेंपो वाले की लापरवाही थी जिसके विज़े से ये जो पेड़ है वो गिर गया और पांच गाड़ियां इसकी चपेड में गए रहत की बात ये रही कि इन कारों के अंदर उस वक्त कोई नहीं था और इसी बज़े से जानमल का कोई नुकसान नहीं हुआ बरहाल यहां देखी कि पांच गाड़ियां पूरी तरीके से च्छती ग्रस हो गई है जिनको अब निकालने का काम बूग किया जा रहा है वहीं कार मालिकों ने बता कि किस तरीके से ये हाथसा हुआ जिए उनके मताविक रात में उन्होंने अपनी गाड़ियों को पार्क कि यह पेर गीए कि यह दाड़ी दब गया कुण सी गाड़ी है अपकी बिजाएरेंगी कब की गटना कब की यह रात की है अब यह दूसरे से पता तो चली जाता है आप यहीं पास में रहते हैं यह तो मेरा लड़का गाड़ी लाकर लगा था रोटी खाने गया था बच्चा रह पेर गिरा कैसे क्या कोई ट्रक बाले ना तक कर मार देने इसमें पेर क्या काफी पुराना है अब आप लोग क्या मतलब कुलिस अब तक आई है कि ने कुछ यह राक पुलिस अब शुआ रहते हैं अब यह तक कोई करवाई नहीं है कि अब कर वाल गाजी जी क्या घटना गढ़ी यह विद्ध थाथि है हमें तो पून आया था भी एक्ट इसे ने ने कुट रख अटेनर तक अब कुझार जोगा युट इस ने आपके कौन सी घड़ी है कि पहले पहले हो आखे हैं काफी नुकसान हो गया है हम इस और शमार का पता नीचला कंटेइनर के पता लगा कि कंटेशना अंबरी पुलिस में उनसे ठाने का मामला है वैजी कब क्या चाहते हैं अपने आपने घा सिर्फित ने किस से लगज्राइज भाग से या कंटेशन नह आपरवाई का मामला हुदा आपरवाई का मामला है ना कंटेनर ने आगे ठोखते हैं ना कितने काड़ी नुक्सांद साथ पांक यह थे काड़ी